हे टेकीज, तो दोस्तों कैसे हो तुम सब लोग? तुम्हारा आज से एक बार फिर से आज की इस वीडियो में मैं स्वागत करता हूं। आज मैं आपको बताने वाला हूं best smartphone under 17000। देखो फेस्टिवल सीजन चला हुआ है, काफ़ी सारी सेल्स जो है चली हुई हैं। दशहरा की सेल थी, अभी दिवाली की सेल आने वाली है और कई सारी फेस्टिवल सेल्स जो हैं इस वक्त चली हुई हैं अमेजोन Flipkart के ऊपर। और ये सही टाइम है किसी भी एक Smartphone को परचेज करने के लिए। आपको कोई सा भी Smartphone परचेज करना हो आपको इस टाइम पे मेरे हिसाब से तो कर लेना चाहिए, क्योंकि सबसे बेस्ट टाइम यही रहता है जब सेल्स वगैरह होती हैं, क्योंकि Smartphone काफ़ी ज़्यादा सस्ते मिलते हैं और एक से बढ़कर एक डील जो है आपको देखने को मिल जाती है। ज़्यादा टाइम वेस्ट ना किए बगैर मैं आपको सबसे पहले Smartphone की तरफ ले चलता हूँ। जो हमारा सबसे पहला Smartphone है यानी कि नंबर फाइव पे है, वो है Realme Narzo sixty five G smartphone. देखो ये जो Smartphone है रियलमी का, रियलमी की तरफ से है, अभी हाल ही में लॉन्च हुआ था। बात करते हैं इसके रैम रोम की, तो इसका जो है eight plus one twenty eight G वाला वेरिएंट जो है वो fifteen thousand seven hundred and forty nine rupees में मिल जाएगा अमेजोन के ऊपर। और दूसरा eight plus two fifty six G वाला वेरिएंट जो है वो सतारह हज़ार सात सौ उनचास रुपये में मिलेगा Flipkart के ऊपर। इसकी स्टोरेज को आप वन टी बी तक एक्सपेंडेबल कर सकते हो। और इस बैटरी की बात करूँ तो पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है जो thirty watt, thirty three watt के बी ओ सी चार्जिंग के साथ आती है। सिक्स पॉइंट फोर थ्री इंच की सुपर एमोलेड डिस्प्ले है, गोरिल्ला ग्लास फाइव की प्रोटेक्शन है, नब्बे हर्ट्ज तक का रिफ्रेश रेट देती है। बाकी देखो इसके अंदर सिक्सटी फोर मेगापिक्सल और टू मेगापिक्सल का डुअल कैमरा सेटअप दिया गया है और सिक्सटी सिक्सटी मेगापिक्सल की जो है सेल्फी दी गई है। बाकी बात करते हैं इसके प्रोज और कॉन्स के बारे में, तो देखो स्टाइलिश डिजाइन है, रिस्पेक्टेबल बैटरी लाइफ है, डिसेंट से एमोलेड डिस्प्ले दी गई है। कॉन्स की बात करूं तो एक अच्छा खासा अल्ट्रा वाइड शूटर यूज कर सकते थे और जो लो लाइट पर इसकी परफॉर्मेंस है वो और ज़्यादा अच्छी हो सकती थी। और चार्जिंग स्पीड जो है भले ही थर्टी थ्री वाट की हो लेकिन फिर भी काफ़ी ज़्यादा स्लो है। और प्रोसेसर की बात करूं तो इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा MediaTek Dimensity six zero two zero Android thirteen के ऊपर रन करता हुआ। नंबर फोर पे है, नंबर फोर पे हमने रखा है सैमसंग लवर्स के लिए Samsung Galaxy M thirty four five G. इसके six plus one twenty eight G variant की प्राइस जो है वो है sixteen thousand four hundred and ninety nine rupees. और इसे की जो स्टोरेज है ना, इसकी जो स्टोरेज है आप वन टीबी तक एक्सपेंड कर सकते हो। बाकी सिक्स पॉइंट फाइव इंचीज की सुपर एमोलेड डिस्प्ले है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज के साथ आती है, गोरिल्ला ग्लास फाइव की प्रोटेक्शन है। आ, इसका जो अंदर आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, फिफ्टी मेगापिक्सल का इसका जो वाइड है प्राइमरी कैमरा देखने को मिलेगा, एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और टू मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा। फोर के तक की वीडियो तुम इसके अंदर रिकॉर्ड कर सकते हो। बाकी थर्टीन मेगापिक्सल की सेल्फी देखने को मिल जाएगी। Samsung Exynos one two eight zero processor देखने को मिलेगा एंड्रॉइड वर्जन थर्टीन के ऊपर। छह हज़ार एम एच की बहुत बड़ी बैटरी है जो कि पच्चीस वाट की फास्ट चार्जिंग के साथ आती है। बात करूं इसके प्रोज की, काफी अच्छी डिस्प्ले देखने को मिलेगी, काफी तगड़ी बैटरी लाइफ है, काफी अच्छी परफॉर्मेंस देता है हर एवरीडे यूज के लिए। जो नॉर्मल यूजर्स हैं उनके लिए Smartphone काफी ज्यादा बेस्ट है। और कैमरा की क्वालिटी में भी कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है, काफी अच्छा कैमरा Smartphone में देखने को मिलता है और डिस्प्ले पे भी काफी ज्यादा वाइब्रेंसी है। कॉन्स की बात करूं, कोई चार्जर आपको नहीं देखना मिलेगा, चार्जर के लिए आपको अलग से खर्च करना ही पड़ेगा। चार्जर तुम्हें दुकान में जाकर और पैसे देकर के खरीदना पड़ेगा और बिल्कुल आईफोन वाली फील देगा तुमको। बाकी लो लाइट फोटोग्राफी और ज़्यादा अच्छी हो सकती थी जो कि नहीं की गई है।
बाकी Smartphone के साथ तुम अगर जाना चाहते हो तुम जा सकते हो, काफ़ी अच्छा Smartphone है सैमसंग की तरफ से। नंबर थर्ड पे है मोटोरोला की तरफ से Moto G fifty four five G. देखो eight plus one twenty eight G B की स्टोरेज है, thirteen thousand nine hundred ninety nine rupees में मिलता है अमेजोन के ऊपर। करंटली जिसका दूसरा वेरिएंट है वो सतारह हज़ार चार सात सौ चालीस रुपये में मिल जाएगा आपको, जो इसका हाई एंड वेरिएंट है। और बाकी बात करूँ इसके अंदर प्रोसेसर की तो MediaTek Dimensity seven zero two zero का प्रोसेसर है, सिक्स पॉइंट फाइव इंच की I P S L C D है, पंच होल डिस्प्ले है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देती है, साथ साथ फिफ्टी प्लस एट मेगा पिक्सल का डुअल कैमरा सेटअप है, फिफ्टी मेगा पिक्सल का जो है वाइड एंगल कैमरा है जिसके अंदर आपको एट एक्स का डिजिटल जूम देखने को मिलेगा और एट मेगा पिक्सल का अल्ट्रा वाइड दिया गया है। सिक्सटीन मेगा पिक्सल की सेल्फी दी गई है, छह हज़ार एम एच की बैटरी है, थर्टीन वाट की टर्बो चार्जिंग है, डस्ट और वाटर रेजिस्टेंस ये Smartphone रहता है। बाकी इसके प्रोज की बात करूँ, काफ़ी अच्छी सी परफॉर्मेंस देता है, स्टीरियो स्पीकर्स दिए गए हैं, काफ़ी इंप्रेसिव बैटरी लाइफ है, काफ़ी अच्छा कैमरा देखने को मिलेगा। और कौन की बात करूँ तो चार्जिंग स्पीड है वो काफ़ी ज़्यादा और ज़्यादा अच्छी हो सकती थी लेकिन नहीं है। और एक ही जो सॉफ्टवेयर अपग्रेड है इसके साथ आपको उसको दे जाने का वादा किया है कि हम सिर्फ एक ही जो मेजर सॉफ्टवेयर अपग्रेड है वो इसको देंगे। तो ये मुझे कुछ अच्छा नहीं लगता यार, कम से कम दो <laughs> तो देने चाहिए। मतलब मेरे Smartphone को दो मिले हैं यार, तुम्हारे को भी मिले होंगे, रेडमी देता है। अब नंबर टू पे जो Smartphone है ये वीवो की तरफ से Vivo T two five G smartphone six plus one twenty eight G B है, वन टी बी तक एक्सपेंड कर सकते हो, सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिलेगा Flipkart के ऊपर। Six point three eight inch की एमोलेड डिस्प्ले है, नब्बे हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देती है, वाटर ड्रॉप नोच है, क्वालकॉम स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव है, एंड्रॉइड वर्जन थर्टीन के ऊपर रन करता है। बाकी डुअल कैमरा सेटअप है, sixty four megapixel plus two megapixel का है, सोलह मेगापिक्सल की सेल्फी देखने को मिल जाएगी, पैंतालीस सौ एम एच की बैटरी है विद फोर्टी फोर वाट की चार्जिंग के साथ आती है। प्रोज की बात करूं तो काफ़ी अच्छी और काफ़ी ब्राइट सी एमोलेड डिस्प्ले दी गई है, काफ़ी अच्छी बैटरी लाइफ है, कैमराज जो है डे लाइट में काफ़ी अच्छा काम करते हैं, काफ़ी डिसेंट सी परफॉर्मेंस देता है। कॉन्स की बात करूँ, देखो लो लाइट फोटोग्राफी और ज़्यादा अच्छी हो सकती थी, स्टीरियो स्पीकर्स नहीं मिलने वाले हैं और काफ़ी ज़्यादा ब्लोटवेयर्स और पुश नोटिफिकेशंस देखने को मिलेंगी जो आपको उबा सकती हैं Smartphone से और तंग कर सकती हैं, मतलब कहने का मतलब तो ये है। Number one number one smartphone पे जाने से पहले पहले बता दूं, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करो, वीडियोस रेगुलर आने की ऐसा मैं आपको प्रॉमिस करता हूं आपसे। तो देखो नंबर वन पे जो Smartphone है Poco X five Pro five G है, six plus one twenty eight G B वाले वेरिएंट की प्राइस है अठारह हज़ार चार सौ नब्बे रुपये इस वक्त Flipkart पे चली हुई है। तुम अभी कार्ड वगैरह लगाओगे या फिर पुराना Smartphone एक्सचेंज करोगे तो ये Smartphone और ज़्यादा सस्ता हो जाएगा। बाकी बात करूँ इसके स्पेसिफिकेशंस की, six point seven six seven inch की एमोलेड डिस्प्ले है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देती है, गोरिल्ला ग्लास फाइव की प्रोडक्शन है, पंच होल डिस्प्ले है, Snapdragon seven hundred and seventy eight G processor दिया गया है, एंड्रॉइड हाँ एंड्रॉइड वर्जन ट्वेल्व के ऊपर रन करता है। बाकी इसके अंदर ट्रिपल कैमरा सेटअप है, कैमरा क्वालिटी काफी अच्छी है इसकी, एक सौ आठ मेगापिक्सल का कैमरा है, plus eight megapixel plus two megapixel का ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है, फोर के तक की video रिकॉर्ड कर सकते हो, सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है, डस्ट और वाटर रेजिस्टेंस के साथ साथ है, साथ साथ पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, सिक्सटी सेवन वाट की सोनिक चार्जिंग के साथ आती है। प्रोज की बात करूं तो काफी थिन सा और लाइट वेट सा डिजाइन है, काफी लवली एमोलेड स्क्रीन दी गई है, स्टीरियो स्पीकर्स लगे हुए हैं, डिसेंट सी बैटरी लाइफ है। अब कौन सी बात करूं, देखो इसका ना जो उभरे हुए कैमरे बम्प्स हैं वो जब डगमगाते हैं ना तो बहुत ही ज्यादा परेशान करते हैं। इंग्लिश में बोलूं तो protruding rear cameras wobble is irksome. देखो प्योर इंग्लिश बोल रहा हूं तुम्हारे लिए। चिपसेट जो है वो ज़्यादा अच्छा हो सकता था और थर्ड जिसका पॉइंट है, जो सबसे बड़ा मेन पॉइंट है, वो ये है कि एक आउटडेटेड मतलब कि एंड्रॉइड ट्वेल्व के ऊपर रन करता है आउट ऑफ द बॉक्स। तो अब तो एंड्रॉइड थर्टीन हर Smartphone में मिल रहा है, एंड्रॉइड ट्वेल्व में मिलता है पर कोई बात नहीं, आगे फर्दर फ्यूचर अपग्रेड्स में इसको भी अपग्रेड मिलेंगे इसके सिस्टम को, तो ये Smartphone जो है आगे आने वाले एंड्रॉइड अपडेट्स में अपडेट हो जाएगा। तो ये वो सभी स्मार्टफोन्स हैं जो मेरे हिसाब से एक मतलब सबके सब एक से बढ़कर एक है। तो तुम इसे से जिससे भी प्यार हो जाता है तुम उसे जो है खरीद सकते हो, क्योंकि ये सारे Smartphone बेस्ट हैं और वैल्यू फॉर मनी जो है तुम्हें देंगे और काफ़ी अच्छे अच्छे कैम प्रोसेसर्स के अंदर लगे हुए हैं। तो बस यही है आज की वीडियो के अंदर, मिलते हैं तुमसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद।